मार्केट में अगर इस सिंपल से सेटअप को भी डिसिप्लिन के साथ अगर फॉलो कर लिए ना तो आपका 10 में से 7 ट्रेड प्रॉफिटेबल होगा। अब आप बोलोगे सर 10 में से 10 क्यों नहीं? देखो कोई भी सेटअप, कोई भी स्ट्रेटेजी 100% एक्यूरेट नहीं होती है, चाहे आप कितना भी महंगा मेंटरशिप कोर्स ले लो। अब इसके लिए हमें क्या चाहिए, मार्केट में बड़ा गैप अप या बड़ा गैप डाउन खुले, जितना बड़ा गैप अप होगा उतना अच्छा वर्क करेगा। इस केस में मार्केट बड़ा गैप अप खुलता है। अब गैप अप खुलने के बाद सिंपली हमको डे का हाई और डे का लो को मार्क कर लेना है। अब जब तक मार्केट डे के हाई के ऊपर ना निकले या फिर जब तक डे के लो के नीचे ना निकले, हमको ट्रेड इनिशिएट नहीं करना है। भले ही बीच में कितनी भी स्ट्रांग रेड कैंडल या ग्रीन कैंडल बने, हमको वेट करना है कि मार्केट जब तक डे का लो ना ब्रेक करे या फिर डे के हाई के ऊपर ना निकले, हमको एंट्री नहीं लेनी है। इस केस में मार्केट डे के लो को ब्रेक करता है एक स्ट्रांग रेड कैंडल से और उसके बाद एक स्ट्रांग सेलिंग नीचे की ओर देखने को मिलता है।